हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम ये देखने वाले हैं, जो भी छात्र b.a 2nd year में है उनके लिए हम एजुकेशन का पेपर लेके आए हैं। फर्स्ट पेपर है एजुकेशन का, जिसमें यूनिट नंबर टू की बात करेंगे, जिसमें एमसीक्यू क्वेश्चन करा रहे हैं दो हज़ार इक्कीस के इम्प्रूवमेंट या फिर Back paper के लिए। जो छात्र ने अभी तक हमारी पीडीएफ को डाउनलोड नहीं किया है तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। हम आपसे वादा करते हैं कि पास होने से कोई आपको रोक नहीं सकता। आप इन पीडीएफ से पढ़ते हैं, हमारी पीडीएफ से पढ़ते हैं तो आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है, इस बात को हम कह सकते हैं। मैं आपसे वादा करता हूं कि आप हमारी पीडीएफ को डाउनलोड कर लें और आप अच्छे नंबर से पास होंगे, ये मेरा वादा है आपसे। आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, आप यूपी यूके के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं या फिर बिहार से हैं तो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला। तो पीडीएफ को डाउनलोड सभी लोग कर लेंगे। यहाँ बोला गया है सीखना, देखिए सीखना विकास की प्रक्रिया है, ये कथन है, बताइए। सीखना विकास की प्रक्रिया है, ये कथन किसका है? एक बार सभी लोग बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो सभी का आंसर वुडवर्थ आना चाहिए। इस प्रकार से हमारी पीडीएफ पूरी मिलेगी आपको, ठीक है, इस प्रकार से पीडीएफ मिलेगी, आंसर भी नीचे दिए होंगे आपको, काफी इंपोर्टेंट रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीखना व्यवहार में, ठीक है, उत्तरोत्तर जो सामंजस्य की प्रक्रिया है ये किसने कहा था? तो आप कहेंगे ये स्किनर द्वारा कहा गया था, ऑप्शन नंबर ए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीखने के नियम को प्रतिपादित किया किसने किया था? तो आप कहेंगे थॉ, जो थॉर्नडाइक थे उन्होंने किया था, ऑप्शन नंबर जो भी डी है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है प्रकार प्रयास एंड त्रुटि का सिद्धांत प्रतिपादन किया किसने किया था? आप सभी लोग बताएंगे। या अथवा में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है अधिगम का जो उद्दीपक प्रक्रिया सिद्धांत जिसे हम एसआर थ्योरी कहते हैं वो प्रथम प्रति, प्रतिपादक कौन थे? तो आप सभी कहेंगे ये थॉर्नडाइक थे, ऑप्शन नंबर सभी का आंसर ए आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है नवीन ज्ञान और नवीन प्रक्रियाओं को प्राप्त करने की क्रिया सीखने की क्रिया है, ये किसने कहा? ये किसने कहा था? वुडवर्थ ने कहा था, ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीखना, मैंने कहा क्वेश्चन को पढ़ेंगे सीधे आंसर करेंगे, बाकी जो ऑप्शन है उनको नहीं पढ़ेंगे। मैंने आपसे कहा हम सिर्फ ये देख रहे हैं कि आपको याद करना है, बाकी कुछ नहीं, क्योंकि याद करने का यही तरीका होता है। क्वेश्चन के बाद ऑप्शन पढ़ो आंसर हो जाएगा, क्योंकि पीडीएफ ही पढ़ना है बाकी कुछ नहीं पढ़ना। मैं आपसे वादा करता हूं पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है यदि आप अच्छे नंबर से पास होना चाहते हैं तो। मैं तो बस यही कहूंगा आपको फेल करने वाला फायदा नहीं है यदि आप हमारे पीडीएफ से पढ़ते हैं तो। यहाँ कह रहा है सीखना आदतों और ज्ञान और अभिवृत्तियों का जो अर्जन है, ये परिभाषा किस लेखक की है आप कह सकते हैं, तो आप कहोगे क्रो बाक्रो की है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। सीखना क्या होता है? उपरोक्त सभी है। संपूर्ण जीवन में चलना, देखिए संपूर्ण जीवन चलता है ये सीखना कहलाता है। नया कार्य करना ये भी सीखना कहलाता है। ये फिर कह सकते हैं व्यक्तिगत या सामाजिक दोनों, ये भी सीखना कहलाता है। उपरोक्त सभी हो जाएगा। किसने कहा परिपक्वता और सीखना पृथक प्रक्रिया नहीं है और वरन एक दूसरे से क्या होता है, अनुच्छेदित रूप से क्या होता है, संबंध वह एक दूसरे पर निर्भर करता है। ये किसने कहा था? आप कहेंगे कोलिसाइक ने कहा था। ऑप्शन नंबर किसने कहेंगे? ऑप्शन नंबर हम ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थॉर्नडाइक का जो कह सकते हैं उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत प्रतिपादन किया, किसने किया था? तो आप कहेंगे 1800 कब हुआ था, किसने किया और कब कौन से वर्ष में किया? तो आप कहेंगे अठारह सौ अट्ठानवे में किया। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। सीखने के यहाँ कह रहा है सीखने के प्राथमिक नियम को किसने दिया? तो आप कहेंगे थॉर कह सकते हैं जो थॉर थॉर्नडाइक है उन्होंने दिया था। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। किसने कहा सीखना अनुभव और प्रति कह सकते हैं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में परिवर्तन है? तो सभी कहेंगे ये कहा था गेट गेट्स व अन्य ने कहा था। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। ये कह रहा है देखिए पावलोव था। पावलोव क्या था? एक रूसी मनोवैज्ञानिक था। ऑप्शन नंबर जिसने दिया है सी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है। सीखने का प्राथमिक मुख्य नियम क्या था? तो आप कहेंगे ये जो अभ्यास का नियम था वो सीखने का मुख्य नियम है। ये जितना अभ्यास करोगे उतना सीखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने की सीखने के सिद्धांत और सूझ का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो आप सभी कहेंगे ये कहा था कोहलर ने किया। ऑप्शन नंबर, ठीक है, कोहलर, ऑप्शन नंबर जिसने ए दिया है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे मनोविज्ञान एक क्षेत्र के हैं, चौथा उससे भिन्न? तो ये किसने कहा, ये कौन है? ठीक है, ये कौन है, ये कौन है जिसने जो कहा था? तो आप ये कहेंगे ये जो थे वो थे फ्रोवेल। कौन थे? फ्रोवेल। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे कि निम्न में से मनोविज्ञान एक ही क्षेत्र के हैं, चौथा उससे भिन्न है, ये कौन है और किसने कहा? तो आप कहेंगे फ्रोवेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए अभी हमने क्वेश्चन आया था कि पावलोव कौन था, तो पावलोव कौन था सभी लोग बताएंगे। पावलोव सभी लोग बताएंगे, ठीक है, पावलोव क्या है सभी लोग बताएंगे। पावलोव के बारे में इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। पावलोव, ठीक है, पावलोव कौन था सभी लोग बताएंगे। पावलोव तो आप कहेंगे डी ऑप्शन, पहले शरीर, देखो पहले शरीर शास्त्री फिर मनोवैज्ञानिक था। पहले तो शरीर का शास्त्री था, उसके बाद में क्या हुआ, फिर वो मनोवैज्ञानिक बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, अंतर्दृष्टि का सिद्धांत किस समुदाय ने दिया? अंतर्दृष्टि का सिद्धांत किसने दिया था? तो आप सभी कहेंगे गोस्टा गोस्टलवाद ने दिया था। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, थॉर्नडाइक ने अपने प्रयोग अपने प्रयोग किए थे? तो आप कहोगे बिल्ली पर किए थे अपने प्रयोग, ठीक है। थॉर्नडाइक ने सबसे ज्यादा अपने प्रयोग कहाँ पे किए? बिल्ली पर किए। यहाँ कह रहा है कोहलर ने अपना प्रयोग किया, किस पे किया था? तो वन मनुष्य पर किया था। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। यहाँ कह रहा है पावलोव ने अपना प्रयोग कहाँ किया था? तो कुत्तों पर किया था। इस बात को याद रखेंगे। किसका संबंध ज्ञानात्मक सीखने से है? तो आप कहोगे कोहलर का संबंध ज्ञानात्मक सीखने से है। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है पावलोव के प्रयोग में कुत्ते का घंटी बजने पर लार आने की प्रक्रिया कहलाती है, तो क्या कहलाती है? ये कहलाती है संबंध अनुक्रिया कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है सीखने से संबंध आ, सीखने से संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादक थे कौन थे? तो आप कहोगे पावलोव थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर करें, यहां बोला गया है था जो देखिए ये क्वेश्चन बोला गया है, इस क्वेश्चन को देखेंगे। ये बोला गया है थॉर्नडाइक किस देश के मनोवैज्ञानिक थे? तो आप कहोगे अमेरिका के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है थॉर्नडाइक का सिद्धांत का नाम क्या था? तो आप कहोगे संबंध बाध्यता सिद्धांत था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना। मैं आपसे वादा करता हूं कि 85 क्वेश्चन यहीं से देखने को मिलेंगे परसेंट, आपसे वादा कर रहा हूं, फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है। आप हमारी पीडीएफ को डाउनलोड कर लेते हैं, अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं, यहां से कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। यहां बोला गया है तत्परता का नियम का प्रतिपादन किसने किया? तो आप कहोगे थॉर्नडाइक ने किया। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट है प्रयोग का नियम एक भाग है, तो आप कहोगे अभ्यास का नियम। प्रयोग का जो उपयोग सॉरी उपयोग का नियम जो एक भाग है वो क्या है? अभ्यास का नियम है। यह है कोहलर ने वन मनुष्य का नाम क्या था? तो आप कहोगे क्या नाम था उसमें जो मन वन मानुष था उसका नाम क्या था? तो आप कहोगे उसका नाम था सुल्तान, ठीक है, सुल्तान था वन मानुष का नाम जिसने कोहलर ने उसका प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है संबंध का नियम अधि अधिगमन का नियम है, तो आप कहोगे ये है गौड़ का नियम। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है थॉर्नडाइक ने जो अधिगम सिद्धांत को और नामों से जाना जाता है, तो आपको उपरोक्त सभी के नामों से जाना जाता है। तो ये कह सकते हैं प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत, संबंधवाद का सिद्धांत, उद्दीपक प्रक्रिया का सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसने थॉर्नडाइक के सीखने के नियम नहीं माना जाता है? तो आप कहोगे ये है समानता का नियम नहीं माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है सीखना है, सीखना क्या होता है बेटा? ये एक क्या होता है? सर्वभौमिक होता है सीखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है मूल आ, मूल प्रवृत्तियों का सिद्धांत प्रतिपादक किसने किया? तो आप कहोगे ये कहा था मॉकडुला मॉकडुगल ने। कैसे कह सकते हैं मॉकडुगल। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट है उद्दीपन और अनुक्रिया में बंद जो कह सकते हैं बंद स्थापित होना ही अभिगमन है। ये कथन ये कथन अभिगमन के कौन से सिद्धांत पर आधारित है? तो आप कहोगे प्रयास और त्रुटि के सिद्धांत पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अभि अभिप्रण अधिगम का सर्वोच्च राजमार्ग है, ये कथन है, तो आप कहोगे ये कथन इसके कह सकते हैं स्किनर का है। ऑप्शन नंबर हम एक की ओर जाएंगे। अभिप्रणा कार्य को अभिप्रेरणा कह सकते हैं अभिप्रेरणा कार्य को आरंभ करने और जारी करने का नियमित करने की प्रक्रिया है, ये परिभाषा किसकी है? ये गुड की परिभाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है अभिप्रेरणा किस प्रकार की क्रिया है, तो आप कहोगे मनोशारीरिक क्रिया है, ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अभिप्रेरणा की उत्पत्ति का अर्जित कारण क्या था, तो आप कहोगे रुचि है, रुचि जिसे कहते हैं रुचि, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसने कहा कि अभिप्रेरणा एक विशेष कार्यों कार्यों का प्रश्न है, तो आप सभी कहेंगे ये क्रैच व क्रैचफील्ड द्वारा कहा गया, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है भूख और प्यास कैसा प्रेरक है, तो आप कहोगे जन्मदात जन्मजात है, जन्म से ही भूख और प्यास लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है प्रेरित करने में कौन सी क्रिया अधिक प्रभावशील, मतलब प्रेरित करने में कौन सी क्रिया या करने की कौन सी विधि अधिक प्रभावशाली होती है, तो आप कहोगे वो होता है प्रशंसा करना। ठीक है, कह सकते हैं जो प्रशंसा होती है तो प्रशंसा करना क्या होता है, ये प्रेरित करने की सबसे अधिक प्रभावशाली विधि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अभिप्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला का कथन क्या है, आप कहोगे किसने दिया, ये कथन किसका है, तो आप यही कहेंगे थॉमसन का है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें, यदि रख, याद रखना अभिप्रेरणा अभिप्रेरणा जो होता है उसके छात्र में उचित उच्च सॉरी छात्र में रुचि उत्पन्न करने की जो कला होती है, ये कथन किसका है, तो आप कहोगे थॉमसन का है। यहाँ कह रहा है प्रेरणा के दो मुख्य कारण क्या है, बताइए। जो प्रेरणा होती है उसके दो मुख्य कारण क्या होते हैं, तो और क्या होता है सकारात्मक सकारात्मक, दूसरा होता है नकारात्मक, दो प्रेरणा होती है। यह दंड और पुरस्कार क्या होता है, दंड माने किसी को दंड देना, पुरस्कार माने किसी को मदद करना, ये मनोवैज्ञानिक प्रेरक होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है अभिप्रेरणों का मूल्य अभिप्रेरणा अभिप्रेरणों का मूल्य प्रवृत्ति की प्रवृत्ति के प्रतिपादक है। ठीक है, तो व्यवहार के मूल प्रवृत्ति सिद्धांत से कौन संबंधित है, तो आप कहोगे ये है मैकडूगल, ऑप्शन नंबर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। यहां बोला गया है उपलब्धि प्रेरणा सिद्धांत के जन्म कह सकते हैं जनक कौन है या फिर जन्मदाता कौन है, इस प्रकार से कह सकता है, तो आप कहेंगे ये है हमारा मॉक्सीलैंड, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। निम्न में से निम्न के प्रभाव में प्रेरणा की प्रक्रिया प्रारंभ नहीं होती है, तो आप कहोगे आवश्यकता नहीं होती है, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे, आवश्यकता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह बोला गया है लिबिडो संज्ञा संबंधित है, तो आप कहोगे अभिप्रेरणा से संबंधित है, किससे है, अभिप्रेरणा से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है अभिप्रेरणा आज जो क्या बोला आत्मीकरण का सिद्धांत, जो आत्मीकरण का सिद्धांत है वो प्रतिपादित किया किसने किया, तो आप कहोगे ये मोस्लो द्वारा प्रतिपादित किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सत्य और असत्य में दीजिए। जैसे कि हमें बता, सीखने का प्रयास की प्रक्रिया क्या है, ये सत्य है। सीखने विकास की प्रक्रिया है, ये सत्य है। स्नेलर ने सीखने का नियम को प्रतिपादित किया, ये भी असत्य है, नहीं, सीखने का नहीं दिया था। सीखने का किसने किया था, तो हमने बताया था थॉर्नडाइक ने दिया था सीखने के नियम। तो ये सारे मैंने ऊपर बता रखे हैं, उसके ऊपर डिपेंड करता है। आप पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे तो वहां आपको ये सारा मिल जाएगा। पीडीएफ को डाउनलोड कर लें, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, सभी लोग पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे और दोस्तों को शेयर करेंगे। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो B.A Paper Hacker Channel को और साथ ही साथ B.Sc paper hacker, sorry BA Paper Hacker को और Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, और पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे। थर्ड यूनिट को हम यूनिट हम इसके पार्ट थ्री में बनाएंगे। थर्ड यूनिट को ये पूरा क्लियर करेंगे। आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए। Thank you.